Hello everyone, good morning to all of you. Welcome to logicpathshala. आज के इस वीडियो में हम कवर करेंगे 24 अक्टूबर 2023 के इंपॉर्टेंट current affairs के क्वेश्चंस। डेली current affairs के साथ साथ फ्रेंड्स हम कवर करते हैं Static GK के इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस भी और साथ ही में हम लास्ट दिन के क्वेश्चंस को रिवाइज भी करते हैं। सो ओवरऑल कंप्लीट वीडियो ज़रूर देखिएगा क्योंकि आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से काफ़ी इंपॉर्टेंट वीडियो है। और वीडियो का जो Pdf है वो आप लोगों को मिल जाएगा Telegram group से logicpathshala16, जिसका लिंक आपको दिया गया है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में। तो चलिए फिर आज के करंट अफेयर के सेशन को स्टार्ट करते हैं मोटिवेशन कोट से। अगर आप हार नहीं मानते हैं तो यही आपकी ज़िद आपको एक दिन सफल बनाकर रहेगी। तो आपके अंदर एक जज्बा होना चाहिए, आपके अंदर एक ज़िद होनी चाहिए कि आपको अपनी लाइफ में हार नहीं देखिए माननी है। अगर आप कभी देखिए फेल भी हो गए किसी काम में तो आपको उससे सीखना है और फिर से जो है आपको आगे बढ़ना है। इसी ज़िद से आप अपनी लाइफ में सक्सेस को पा सकती हैं। तो चलिए फ्रेंड अब बात कर लेते हैं आज का important day. So very important day 24 October को सेलिब्रेट किया जाता है यूनाइटेड नेशंस डे। तो संयुक्त राष्ट्र दिवस ये कब मनाते हैं? 24 अक्टूबर को मनाते हैं। क्यों? क्योंकि इस दिन देखिए यूनाइटेड नेशन जो है ऑफिशियली एग्जिस्टेंस में आया था 24 अक्टूबर 1945 को। तो इसलिए जो कि 24 अक्टूबर को यूनाइटेड नेशंस डे सेलिब्रेट किया जाता है। यूनाइटेड नेशन का जो नाम है, ये नाम किसने दिया था, ये चीज़ भी इम्पोर्टेंट हो जाती है। तो अमेरिका के प्रेसिडेंट फ्रैंकलिन डी रूजवेल्ट, इनके द्वारा जो है यूनाइटेड नेशन को नाम दिया गया था। और यूएन का हेडक्वार्टर कहाँ पे है? तो न्यूयॉर्क में जो है यूएन का हेडक्वार्टर है। सो इम्पॉर्टेंट डे है, काफ़ी ज़्यादा एग्जाम में पूछा भी जाता है कि कब सेलिब्रेट करते हैं, 24 अक्टूबर को। अब कुछ इम्पॉर्टेंट देखिए अक्टूबर के महीने जो है हमने जो इम्पॉर्टेंट डेज पढ़े उनको रिवाइज़ कर लेते हैं। तो कुछ कुछ इंपॉर्टेंट डेज को देख लिए। First October international coffee day और इसकी थीम क्या रही? Sustainability in every cup. Fourth October को मनाया गया वर्ल्ड एनिमल वेलफेयर डे और इसकी थीम रही ग्रेट और small love them all. Fifth October मनाया गया world teachers day. Seventh October को सेलिब्रेट किया गया वर्ल्ड कॉटन डे जिसकी थीम रही making cotton fair and sustainable for all from farm to fashion. उसके बाद देखिए नाइन्थ अक्टूबर कौन सा दिन है? वर्ल्ड पोस्टल डे। थीम इसकी रही together for trust, collaborating for a safe and connected future. Next आता है important day 11 October international day of the girl child.
और इसकी थीम रही invest in girls rights, our leadership our wellbeing. 12 October को मनाया गया वर्ल्ड आर्थराइटिस डे, जिसकी थीम रही living with an R M D at all stages of life. 14 October celebrate किया गया वर्ल्ड स्टैंडर्ड्स डे और थीम रही इसकी shared vision for a better world. Next देखिए 17 October international day for the eradication of poverty और इसकी थीम क्या रही? तो थीम ज़रूर याद रखनी है। इसकी थीम है decent work and social protection, putting dignity in practice for all. तो ये इसकी रही है 2023 की थीम। अब आते हैं फ्रेंड्स अपने पहले क्वेश्चन पे। तो फर्स्ट क्वेश्चन देखिए, which of the following country has become the world first to launch an electromagnetic railgun fire test from a ship? कौन सा देश एक जहाज से electromagnetic rail gun fire test launch करने वाला दुनिया का पहला देश बन गया है? सो फर्स्ट कंट्री बन गई है कौन सी? Answer is Japan. तो जापान ने देखिए अभी शिप से जो है एक इलेक्ट्रोमैग्नेटिक रेल गन फायर जो है वो टेस्ट इसको लॉन्च किया है। अब इसको लॉन्च करने का, इसको टेस्ट करने का उद्देश्य क्या था? तो मेन उद्देश्य क्या था? To protect vessel against air threats and surface threat. लेकिन कभी जैसे कि सरफेस पे देखिए हाई स्पीड बुलेट्स जो होती हैं उनसे कभी खतरा हो जाता है जो वेसल्स होते हैं उनको, या फिर कभी हवाई हमला हो जाए तो उनसे अपने शिप को जो भी वेसल है उसको प्रोटेक्ट करने के पर्पज़ से जो है इसका टेस्ट किया गया है। सो इससे याद रखिएगा फ्रेंड, जापान पहला नेशन बना है जिसने इलेक्ट्रोमैग्नेटिक रेलगन को लॉन्च किया। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं, ISRO has successfully tested the crew escape system of the country's first human space flight mission Gaganyaan from which space centre? तो अभी इसरो ने अपने किस अंतरिक्ष केंद्र से देश के पहले मानव अंतरिक्ष उड़ान मिशन जो कि है गगनयान, तो गगनयान के क्रू एस्केप सिस्टम जो है इसका सफलतापूर्वक परीक्षण किया है। तो कहाँ से किया है इसका सफलतापूर्वक परीक्षण? Right answer is Satish Dhawan space centre से इसका सफलतापूर्वक परीक्षण किया गया। तो जो इसरो अपना पहला human space flight mission launch करने वाला है गगनयान, उसी का ही क्रू एस्केप ये सिस्टम है जिसको अभी सक्सेसफुली टेस्ट किया गया है। बात करते हैं इसरो के यहाँ पे फुल फॉर्म ध्यान रखेंगे, इंडियन स्पेस रिसर्च ऑर्गेनाइजेशन। इसकी स्थापना हुई 15 अगस्त 1969 को। इसरो का हेडक्वार्टर बेंगलोर कर्नाटका में है और चेयरमैन कौन है? श्रीधर सोमनाथ।
नेक्स्ट क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन है Bishan Singh Bedi has passed away, he was associated with which sport. तो ये है देखिए बिशन सिंह बेदी, इनका भी हाल ही में देखिए निधन हो गया है। किस खेल से जुड़े थे? तो इनका संबंध किस खेल से था? क्रिकेट से। बिशन सिंह बेदी ने 1967 और 1979 के बीच इंडिया के लिए 67 टेस्ट मैच खेले और इन्होंने उसमें 266 विकेट लिए। ऑल्सो ये इंडियन नेशनल टीम के पहले प्रोफेशनल हेड कोच कब बने थे? 1990, 1990 में। थोड़ी थोड़ी बातें ध्यान रख लें इनके बारे में, लेकिन मोस्टली इंपॉर्टेंट ये बन जाता है कि किस स्पोर्ट से ये एसोसिएटेड थे, तो इनका संबंध था क्रिकेट से। Next question, which state government has launched the Mukhyamantri Makka mission to promote maize cultivation. So देखिए फ्रेंड्स, अभी हाल ही में किस राज्य सरकार ने मक्के की खेती को बढ़ावा देने के लिए मुख्यमंत्री माका मिशन शुरू किया? तो ये मिशन जो है अभी शुरू किया है उड़ीसा गवर्नमेंट ने। तो मेन पर्पस क्या है देखिए कि जो मेज़ कल्टीवेशन है, मेज़ मतलब जो मक्के की खेती है उसको एनहेंस करना, बढ़ावा देना और अनाज की जो सुपीरियर वैरायटी है उसको इंट्रोड्यूस करना, ये इसका मेन उद्देश्य था इस मिशन का। अच्छा फ्रेंड्स, बात करते हैं उड़ीसा की। तो उड़ीसा की स्टेबलाइजमेंट हुई फर्स्ट अप्रैल 1936 को। कैपिटल है भुवनेश्वर, चीफ मिनिस्टर है नवीन पटनायक और अभी उड़ीसा के नए गवर्नर अपॉइंट हुए हैं रघुवर दास। उड़ीसा में लोकसभा सीटें हैं 21, राज्यसभा की सीटें हैं 10 और असेंबली सीट्स है 147। उड़ीसा में जो मेजर लेक है वो है चिल्का लेक, जो कि इंडिया की लार्जेस्ट ब्रैकिश वाटर लेक है। ऑल्सो इसे लगून लेक के नाम से भी जाना जाता है। अब बात करते हैं उड़ीसा से कुछ इंपॉर्टेंट न्यूज़ की। तो देखिए फ्रेंड्स, उड़ीसा के जो चीफ मिनिस्टर हैं नवीन पटनायक, उन्होंने उड़ीसा में इंटरनेशनल क्राफ्ट समिट जो था इसे इनॉग्रेट किया। उड़ीसा गवर्नमेंट ने अमलन प्रोग्राम शुरू किया था। अमलन मतलब एनीमिया मुक्त लक्ष्य अभियान। नेक्स्ट फ्रेंड्स, इंडिया की जो पहली ओलंपिक वैल्यू एजुकेशन है इसे लॉन्च किया गया उड़ीसा स्टेट में। नेक्स्ट याद रखेंगे फ्रेंड्स, अभी कुछ टाइम पहले ही उड़ीसा में एक फेस्टिवल सेलिब्रेट किया गया था जो कि था राजा फेस्टिवल। ये एक एग्रीकल्चर फेस्टिवल था। उड़ीसा सरकार ने मिशन शक्ति स्कूटर जो योजना है इसको अप्रूवल किया। उड़ीसा सरकार ने जो है अम्मा पोखरी योजना को लॉन्च किया। नेक्स्ट देखिए फ्रेंड्स, मो घर योजना, माई होम जो स्कीम थी ये भी उड़ीसा सरकार ने ही शुरू की थी।
आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन देखिए। A two day long anthurium festival began with all festival and enthusiasm in which state. दो दिन का देखिए जो एंथूरियम महोत्सव है ये किस राज्य में बहुत ही उत्साह और के साथ बहुत पूरे जोश और उल्लास के साथ में शुरू हुआ है? तो ये महोत्सव शुरू हुआ है मिज़ोरम स्टेट में। ये जो फेस्टिवल है इसे department of tourism of Mizoram के द्वारा ऑर्गेनाइज किया गया। टूरिज्म देखिए एक बहुत इंपॉर्टेंट सेक्टर है यहाँ पे इनकम जनरेशन के लिए और इस स्टेट की ओवरऑल डेवलपमेंट के लिए टूरिज्म यहाँ पे बहुत इंपॉर्टेंट है। तो इसी को ही बढ़ावा दिया जाता है इस फेस्टिवल के दौरान। काफ़ी देखिए उल्लास के साथ में इस फेस्टिवल को सेलिब्रेट किया जाता है। मिज़ोरम की बात कर लेते हैं तो आप यहाँ देख सकते हैं कि म्यांमार के साथ यहाँ पे मिज़ोरम की सीमा लगती है, इधर यहाँ पे लोकेटेड है। कैपिटल है इसकी आइजॉल, चीफ मिनिस्टर हैं जोरमथांगा और गवर्नर है यहाँ के हरि बाबू कंभमपति। अगला question, who has been appointed as the managing director and senior vice president of HP India? तो अभी एचपी इंडिया के प्रबंध निदेशक और वरिष्ठ उपाध्यक्ष के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? तो कौन अपॉइंट हुई है? आंसर है इप्सिता दास गुप्ता। तो ये अपॉइंट हुई है एज अ मैनेजिंग डायरेक्टर। अब बात करते हैं कुछ और अपॉइंटमेंट्स की, तो इससे हमारा देखिए रिवीजन हो जाएगा फ्रेंड्स। तो देखिए अभी आईआरसीटीसी के सीएमडी कौन अपॉइंट हुए? Sanjay Kumar Jain. Housing and urban development corporation limited के सीएमडी बने Sanjay Kulshrestha. International dairy federation board में जो है अपॉइंट किया गया है डॉक्टर मिनेश शाह को। And Indo American chamber of commerce के नेशनल प्रेसिडेंट कौन बने हैं? Pankaj Bohra. Next question, Ashok Vaswani has been appointed as a managing director and CEO of which bank? तो ये है अशोक वासवानी। अभी ये हाल ही में किस बैंक के देखिए एमडी सीईओ बने हैं? तो आंसर है यहाँ पे कोटक महिंद्रा बैंक। क्वेश्चन इस तरह से भी पूछ सकते हैं कि कोटक महिंद्रा बैंक के एमडी सीईओ कौन अपॉइंट हुए? तो answer is Ashok Vaswani. Ashok Vaswani ने रिप्लेस किसे किया है? उदय कोटक को। उदय कोटक कोटक महिंद्रा बैंक के देखिए फाउंडर ही थे और स्थापना इसकी हुई थी बैंक की 2003 में। और हेडक्वार्टर कहाँ पे है? मुंबई महाराष्ट्र में। और कोटक महिंद्रा बैंक के चेयरमैन है Prakash Apte. Next question, which company has been honored with the Golden Peacock Award for its exceptional performance in risk management? तो जोखिम प्रबंधन में जो उन्होंने एक्सेप्शनल देखिए अपना परफॉर्मेंस दिया उसके लिए अभी किस कंपनी को गोल्डन पीकॉक पुरस्कार से सम्मानित किया गया है? तो ये अवार्ड अभी हाल ही में दिया गया है आर ई सी लिमिटेड को।
गोल्डन पीकॉक अवार्ड की बात करें तो इसकी स्टेबलाइजमेंट हुई थी 1991 में और इंस्टीट्यूट ऑफ डायरेक्टर्स के द्वारा जो है इस अवार्ड की स्थापना की गई थी। ये अवार्ड देखिए कॉरपोरेट एक्सीलेंस यानी कॉरपोरेट उत्कृष्टता के लिए इंटरनेशनल लेवल पर जो अकम्प्लिशमेंट है या जो आपने हासिल किया है, जो भी आपने कंट्रीब्यूशन दिया उसके लिए ये अवार्ड दिया जाता है। तो अभी हाल ही में अवार्ड किसे दिया गया है? आर ई सी लिमिटेड को। Next question, who has won the EU's Sakharov prize 2023? मतलब यूरोपीय संघ का जो सखरोव पुरस्कार है ये किसने जीता है? तो ये अवार्ड जीता है जीना महसा अमीनी ने। ठीक है, याद रखेंगे फ्रेंड्स, इन्होंने कौन सा प्राइज़ जीता है अभी? सखरोव प्राइज़ 2023। तो यूरोपियन यूनियन पार्लियामेंट जो है इसे एनुअली ये जो अवार्ड है वो देती है और ये अवार्ड इन्हें क्यों मिला है? For freedom of thought to Iranian women Mahsa Amini who died in police custody last year and the women life freedom movement in Iran. तो यूरोपीय संघ की संसद ने विचारों की स्वतंत्रता के लिए जो उनका एनुअली अवार्ड है सखरोव पुरस्कार, इस पुरस्कार से एक ईरानी देखिए महिला हैं महसा अमीनी, इनको सम्मानित किया है। पिछले साल देखिए पुलिस कस्टडी में इनकी डेथ हो गई थी और ईरान में जो वुमेंस की फ्रीडम हो गई, लाइफ की फ्रीडम हो गई, उस में उस जो ये मूवमेंट था उस आंदोलन को जो है सम्मानित किया गया है। ठीक है, तो याद रखेंगे इनको ये प्राइज़ मिला है। अब इसी के साथ बात कर लेते हैं कुछ और इम्पॉर्टेंट अवार्ड्स की। तो अभी देखिए best tourism village of India award किसे मिला? वेस्ट बंगाल के किरीटेश्वरी विलेज को। यूएन अवार्ड 2023 से सम्मानित किया गया institute of chartered accountants of India को। दलीप सिंह सौंद अवार्ड, ये अवार्ड किसे मिला? राजा कृष्णमूर्ति को, और क्यों मिला है उन्हें? पॉलिटिकल लीडरशिप के लिए। Next Dada Saheb Phalke life time achievement award किसे मिला? वाहिदा रहमान को। नेक्स्ट क्वेश्चन पे बढ़ते हैं, who has been felicitated with the award for global leadership by the Harvard Law School? तो अभी हार्वर्ड लॉ स्कूल के द्वारा वैश्विक नेतृत्व के लिए पुरस्कार ये किसे मिला है? तो ये अवार्ड किसे मिला है फ्रेंड्स? जस्टिस धनंजय यशवंत चंद्रचूड़। ठीक है, तो अभी ये हमारे चीफ जस्टिस हैं और इन्हें जो है अवार्ड फॉर ग्लोबल लीडरशिप, तो इस अवार्ड से इन्हें सम्मानित किया गया है।
सो फ्रेंड्स, अगले क्वेश्चन पे आगे बढ़ जाते हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, which states women badminton team won the first gold medal of the thirty seventh national games. तो आप सभी जानते हैं नेशनल गेम्स शुरू हो गए हैं और कौन सा एडिशन है याद रखेंगे थर्टी सेवेंथ। तो अगर बात करें इंडिया के लिए या किस स्टेट की जो वुमेंस बैडमिंटन टीम है उन्होंने पहला गोल्ड मेडल जीता है, तो कौन सा स्टेट है यहाँ पे? असम। तो वुमेंस अगर बैडमिंटन टीम की बात करेंगे तो आप याद रखेंगे असम स्टेट। और इसी में अगर मेंस की बात करेंगे तो कौन सी टीम ने गोल्ड मेडल जीता है? कर्नाटका ने। अच्छा, बात करें कि जो थर्टी सेवन नेशनल गेम्स हो रही हैं ये कहाँ पे ऑर्गेनाइज हो रही हैं, तो इन्हें ऑर्गेनाइज किया जा रहा है गोवा में। ये भी याद रखें वेन्यू भी। तो फ्रेंड्स यहाँ पे हमारे सभी इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस कंप्लीट हो गए हैं। अब बात करते हैं Static GK के क्वेश्चंस की। पहला क्वेश्चन देखिए, which of the following article deals with the election of vice president. तो कौन सा आर्टिकल है जो कि उपराष्ट्रपति के चुनाव से संबंधित है? तो ये है फ्रेंड्स आर्टिकल नंबर 66 जिसका संबंध है वाइस प्रेसिडेंट के इलेक्शन से। Next question, the fundamental duties are mentioned in. तो जो हमारे मौलिक कर्तव्य है, फंडामेंटल ड्यूटीज़ हैं, उनका उल्लेख किसमें किया गया है? तो उनका उल्लेख किया गया है पार्ट फोर्थ के ए में। तो हमारे इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन का जो भाग चौथे का ए पार्ट है उसमें फंडामेंटल ड्यूटीज़ का मेंशन किया गया है। Next question, which of the following article of the Indian constitution contain the right to religious freedom. तो किस अनुच्छेद में धार्मिक स्वतंत्रता का अधिकार शामिल है? आर्टिकल 25 से लेके जो 28 तक आर्टिकल है उसमें दिया गया है राइट टू रिलीजियस फ्रीडम। तो हमें जो धर्म की स्वतंत्रता है उसका पूरा वर्णन किया गया है इन आर्टिकल्स में। Next question, which article in the Indian constitution says that will be election commission in India. तो भारतीय संविधान का वो कौन सा आर्टिकल है जो कहता है कि भारत में चुनाव आयोग होगा? तो ये आर्टिकल कौन सा है? आर्टिकल 324। तो फ्रेंड्स हम यहाँ हमारे यहाँ पे कंप्लीट हो गए हैं Static GK के क्वेश्चंस भी। आप कल के रिवीजन क्वेश्चंस की बात कर लेते हैं। तो क्वेश्चन पहला देखिए, अभी अक्टूबर में India France military sub committee जो मीटिंग हुई, ये मीटिंग हुई नई दिल्ली के जो है एयरफोर्स स्टेशन में, और कौन सा एडिशन हुआ? तो फ्रेंड्स इसका एडिशन हुआ याद रखेंगे ट्वेंटी फर्स्ट एडिशन।
अगला क्वेश्चन है, प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी जी ने इंडिया का पहला semi high speed regional rail service जो है इसे फ्लैग्ड ऑफ किया उत्तर प्रदेश में। What is the name of this regional rail? तो इस क्षेत्रीय रेल का नाम क्या रखा गया है? Answer is Namo Bharat. Next देखिए, नोबेल पुरस्कार विजेता लुइस ग्लूक, अभी इनका हाल ही में निधन हुआ है। इन्हें कौन से ईयर में लिटरेचर में नोबेल प्राइज़ मिला था? तो साहित्य का इन्हें नोबेल पुरस्कार कब मिला था? आंसर 2020 में। Next, Manohar Singh Gill passed away recently at the age of 86। Who was he? तो मनोहर सिंह की बात करें तो ये पूर्व मुख्य चुनाव आयुक्त थे और ये भी याद रखेंगे फ्रेंड्स कौन से नंबर के थे? इलेवेंथ। तो इलेवेंथ नंबर के चीफ इलेक्शन कमिश्नर थे। इनको एक और इम्पोर्टेंट अवार्ड मिला था जो कि है पद्म विभूषण। कब मिला था? 2000 में। तो ये दोनों पॉइंट ऑल्सो इम्पॉर्टेंट हैं। Next, which state government has launched an exclusive project for the conservation of Nilgiri tahr in the state? अभी हाल ही में किस राज्य सरकार ने राज्य में नीलगिरी तहर के संरक्षण के लिए एक विशेष परियोजना शुरू की? तो इस विशेष परियोजना को शुरू किया है तमिलनाडु सरकार ने। अगला question, which is which UTs has recently launched the whole of government approach? Right answer क्या होगा? Jammu Kashmir. Next question, which state government has launched a doubt clearance board application for government school students to offer a comprehensive educational experience? तो अभी किस राज्य सरकार ने एक संदेह निवारण बोर्ड एप्लीकेशन को लॉन्च किया? तो फ्रेंड्स इसे भी हाल ही में लॉन्च किया है आंध्र प्रदेश ने। नेक्स्ट है, किस बैंक ने लॉन्च किया है मुकुनूर मिशन? तो मुकुनूर मिशन जो पहल है इसे शुरू किया है फेडरल बैंक ने। Who has been appointed as the chairman and MD of IRCTC? तो अभी देखिए हमने इसको अपॉइंटमेंट में रिवाइज भी किया था, तो ये आपको याद होगा। संजय कुमार जैन आईआरसीटीसी के जो हैं अभी चेयरमैन और मैनेजिंग डायरेक्टर अपॉइंट हुए हैं। सो, आज के हमारे सभी इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस कंप्लीट हो गए हैं। अब कल के टेस्ट के क्वेश्चन को डिस्कस करते हैं। पहला क्वेश्चन क्या पूछा था? डेनियल नोवा अभी किस कंट्री के यंगेस्ट प्रेसिडेंट अपॉइंट हुए हैं? The answer is Ecuador. Next question था फ्रेंड्स हमारा कि जो पहली बिल्डिंग बनी है थ्री डी प्रिंटिंग टेक्नोलॉजी से और बिल्डिंग को नाम क्या दिया है? अमेज 28। कौन से स्टेट ने इसको कहाँ पे डेवलप किया गया? तो इसे केरल स्टेट में इसे इनॉग्रेट किया गया है। तो आप सभी ने फ्रेंड्स दोनों क्वेश्चन के आंसर बिल्कुल सही दिए हैं। आज के हमारे कमेंट है पल्लवी कुमारी एंड आशीष। तो friends thank you so much. And इसी तरह से आज की टेस्ट के क्वेश्चन की बात करें तो पहला क्वेश्चन है, union budget of India is referred in which of the following article.
बात करते हैं जो भारत का केंद्रीय बजट है, इसका उल्लेख जो है किस आर्टिकल में किया गया है। और सेकंड क्वेश्चन है जो डीपीएसपी है, जिसे कहते हैं directive principle of state policy, या हिंदी में कहते हैं इसे राज्य के नीति निर्देशक सिद्धांत, तो इसका उल्लेख भारतीय संविधान के किस आर्टिकल में किया गया या ये कि भारतीय संविधान के किस भाग में मेंशन है। तो आप सभी इन दोनों क्वेश्चन के आंसर हमें जल्दी से बता दीजिए कमेंट बॉक्स में। तो इसी के साथ current affairs का सेशन आज यहाँ पे कंप्लीट होता है। फ्रेंड्स, अगर आप हमारे चैनल को कुछ कंट्रीब्यूट करना चाहते हैं तो आप अपने दिल से हमें कंट्रीब्यूट कर सकते हैं। सो, ऐसे ही इंपॉर्टेंट सेशन में फिर मिलेंगे। Thank you so much for watching this video.